Hey guys, welcome to my channel friends, मैं हूं दीक्षा और मेरे चैनल पर स्किन केयर, हेयर केयर से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी मैंने अपलोड की है। अगर आपने नहीं देखे तो प्लीज़ देख लीजिए, वीडियो अच्छा लगता है तो ये आपको चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ समर में आप इसे यूज़ कर सकते हो। जी हाँ, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी डाई जिसे आप मेहंदी भी बोल सकते हैं, hairdye भी बोल सकते हैं या हेयर पैक भी बोल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ इसको बोलूँगी hairdye क्योंकि ये आपके बालों को कलर करने वाली है। और मैं नॉर्मली हम कुछ ऐसे हेयर, हेयर पैक होते हैं या कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो ठंड में हम यूज़ नहीं कर पाते। ठंड में मेहंदी, इंडिगो या दही के जो रिलेटेड हेयर पैक होते हैं, कौन सा भी हेयर पैक हो, उसे लगाने से हम थोड़े से बच जाते हैं क्योंकि कोल्ड हो जाता है, सर्दी हो जाती है। लेकिन समर एक ऐसा सीज़न है, इस सीज़न में आप बेझिझक इन चीज़ों को लगा सकते हैं। मेहंदी पे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हो, इंडिगो लगा सकते हो, हेयर पैक लगा सकते हो। आज जो डाई आपसे शेयर करने वाली हूँ वो लगाने के बाद बाल आपके ब्लैक हो जाएंगे, लेकिन बालों पे अगर आपको ब्लैक कलर नहीं चाहिए तो एक अच्छा सा कलर भी बहुत ही अच्छे से आ जाएगा। जो मैंने यूज़ किया है और मेरे बालों पे आप देख सकते हो, लाइट की वजह से इतना नहीं दिखेगा। यहाँ क्लिप मैं ऐड कर दूंगी, धूप में आपको मेरे बाल मैं यहाँ दिखाऊंगी। जो कलर मुझे चाहिए था परफेक्ट वही कलर आया है। मुझे भी ज़्यादा ब्लैक कलर अच्छे नहीं लगते हैं, थोड़े से ब्राउन, थोड़े से ब्लैक, वही कलर मुझे अच्छा लगता है। तो सेम यही कलर मेरे बालों पे इस hairdye से आ चुका है। इसे आप एज अ हेयर पैक भी लगा सकते हो बालों को Condition करने के लिए। इसमें जो चीज़ें हैं हेयर ग्रोथ को प्रमोट करती है, बालों की जो हेल्थ होती है उन्हें मेंटेन रखती है। आज जो डाई आपसे शेयर करने वाली हूँ इससे आपके बाल ब्लैक भी हो जाएंगे। अगर आपको थोड़ा ब्राउन शेड चाहिए वो भी आपको मिल जाएगा, लेकिन मुझे ब्लैक शेड इतना पसंद नहीं है और मेरे जो व्हाइट रूट्स है उन्हें भी मुझे टचअप करना होता है, वो भी मुझे शो नहीं करने हैं, लेकिन ब्लैक शेड भी नहीं चाहिए। तो बहुत ही अच्छे सा शेड मेरे बालों पे आ चुका है। जितने भी मेरे व्हाइट हेयर थे अच्छे से कवर हो चुके हैं इस डाई को यूज करके। अगर वीडियो में ज़्यादा बातें नहीं करूंगी, किस तरीके से इस डाई को बनाया है, किस तरीके से मैंने इसे लगाया है, आपसे शेयर करूंगी। तो चलिए वीडियो करते हैं हम स्टार्ट। तो यहाँ हमें फर्स्ट लेना है पानी, उसमें हमें लेना है कलौंजी मीन्स अनियन सीड्स, वन स्पून आपको लेनी है, वन स्पून आपको चाय पाउडर इसमें यूज करनी है। आप चाहे तो मेथी दाना भी इसमें डाल सकते हैं। मेथी दाना हेयर ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है और अनियन सीड जो होती है, कलौंजी होती है, बालों को काला बनाने के लिए बेस्ट होती है। और साथ ही में चाय पाउडर आपके बालों का जो कलर होता है उसे मेंटेन रखता है और साथ ही में चाय पाउडर की वजह से एक शाइनिंग भी आ जाती है, Condition भी आता है। इस चाय पाउडर की वजह से आपके बालों पे बहुत ही अच्छा कलर भी आता है और बालों पे एक शाइनिंग भी आ जाती है। तो इन सब चीज़ों को आपको अच्छे से उबाल लेना है। अगर वन ग्लास आपने पानी लिया है तो आपको आधा ग्लास पानी होने तक इसे अच्छे से बॉईल कर लेना है, ओके। और बाद में आपको इसमें ऑरेंज जो पील्स होती है, अगर ऑरेंज के छिलके हो तो आप उसमें डाल सकते हैं। या जो ड्राई आंवला होता है, कई बार हम सुखा के रख देते हैं, तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। मेरे पास इस, ऐसा कुछ नहीं था तो मैंने जो ऑरेंज पील पाउडर होती है वो इसमें डाली है। आप थोड़ा सा रोस्ट करके भी इसमें डाल सकते हैं, या जो आंवला पाउडर होती है उसे भी थोड़ा सा रोस्ट करके इसमें डाल सकती है। ये दोनों भी चीज़ें होती है, इनमें होता है विटामिन सी और आपके बालों को काला बनाने के लिए बेस्ट होती है। इनकी डाई जो होती है वो भी आपके बालों को बहुत ही अच्छे से ब्लैक बनाती है। premature grey hair की प्रॉब्लम हो तो इन्हें सब यूज करके उस आप कम कर सकते हैं। तो आपको इन सब चीज़ों को अच्छे से बॉईल कर लेना है। बॉईल होने के बाद ठंडा होने के लिए रख दीजिए। जब पानी आधा हो जाए तब आपको इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। ठंडा होने के बाद आपको छान लेना है और आपको नेक्स्ट स्टेप करनी है, इसमें डालनी है आपको मेहंदी। जी हाँ, मेहंदी आपको डालनी है, जो आप यूज करते हो वो डालिए, लेकिन जो केमिकल वाली होती है जिसमें कलर मिक्स होते हैं वो मेहंदी यूज नहीं करनी है। नेचुरल मेहंदी यूज करिए जिनमें कोई मिलावट ना हो। तो यहाँ मैंने ये मेहंदी यूज की है और मेहंदी अच्छे से आपको फेंटनी है, अच्छे से उसको मिक्स करना है, उसमें कोई लम्स ना रहे, जैसे हम नॉर्मल मेहंदी लगाते हैं उस तरीके से। मेहंदी पे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करके हम हमारे बालों को कलर कर सकते हैं, ब्लैक कर सकते हैं, ऑरेंज कर सकते हैं, ब्राउन कर सकते हैं या डार्क, जिस तरीके से हमें कलर चाहिए उस तरीके से हम कर सकते हैं। इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पे हैं, आप उन्हें भी देख लीजिए। आपको इसमें मेहंदी डालनी है, जितनी आपको लगानी है उतनी क्वांटिटी में मेहंदी ले लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए और बाद में आपको मेहंदी को रेस्ट करने के लिए रख देना है। अगर तुरंत आप मेहंदी लगाते हो तो कलर नहीं आएगा, ऑरेंज कलर आएगा और वो इतना अच्छा नहीं दिखता है बालों पे। अगर व्हाइट हेयर हो तो वो उठ के आता है। तो आपको क्या करना है, मेहंदी को रेस्ट करने के लिए रख देना है एटलीस्ट पाँच दस मिनट। मेहंदी को रेस्ट करने के बाद वो सेटल हो जाती है और अच्छे से मिक्स हो जाती है। इस तरीके से आप यहाँ देख सकते हैं। और बाद में नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, आप चाहे तो इसमें इंडिगो यूज कर सकते हैं। जी हाँ, मैंने इंडिगो यूज किया क्योंकि मेरे जो वाइट हेयर है उन्हें भी मुझे टचअप करना था, तो इसके वजह से मैंने इसमें इंडिगो डाला है। अगर आपको बालों को काला बनाना है तो आपको इसमें डालना है इंडिगो। ओके, इंडिगो जो आपको सूट होता है वही आप यूज कर लीजिए। इंडिगो की जो क्वांटिटी होती है थोड़ी ज़्यादा ही डालिए और आप इसमें एलोवेरा जेल डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने एलोवेरा जेल डाला है, वाओ स्किन साइंस का, ये भी बहुत ही बेस्ट एलोवेरा जेल है, नेचुरल, इसमें कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है। तो इसको आप किसमें डालना है, कौन सा भी आप यूज़ कर सकते हो। एलोवेरा जो पल्प होता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसे मिक्सी में ग्राइंड कर लीजिए। इसमें डालिए एलोवेरा, हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि जो इंडिगो का ड्राइनेस होता है उससे थोड़ा कम हो जाता है और बाल आपके स्मूथ हो जाते हैं। वैसे भी एलोवेरा स्किन और हेयर के लिए बेस्ट ही होता है। तो इन सब चीज़ों को आपको मिक्स करना है, पानी इसमें नहीं डालना है, पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जो मेहंदी होती है और जो एलोवेरा है उसमें इंडिगो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। बाद में पाँच मिनट साइड में रख दीजिए ताकि अच्छे से सेटल हो जाए, मिक्स हो जाए। और इसे लगाना है आपको दो घंटा आपके बालों पे इसे रखना है, एक घंटा आधा घंटा बिल्कुल नहीं रखना है। अगर आपके बालों को कलर करना है, ब्लैक करना है या ब्राउन करना है तो आपको दो घंटा या तीन घंटा आपको रखना है। तीन घंटे के ऊपर आप इस हेयर पैक को मत रखिए, नहीं तो बाल आपके ड्राई हो जाएंगे और बाल कमज़ोर होकर टूटने भी लग सकते हैं। तो यही साइड इफेक्ट होता है, इसलिए आपको कोई भी चीज़ सही समय पे लगानी या सही टाइम तक लगानी बहुत ज़रूरी होती है। तो दो घंटा लगाइए, बाद में वॉश कर लीजिए। और इस मेहंदी को या इस hairdye को आपको सुखाना नहीं है, जैसे हम मेहंदी को कवर कर लेते हैं उस तरीके से आपको कवर करना है, इस तरीके से, ओके। और बाद में दो घंटे के बाद आपको अच्छे से वॉश कर लेना है टैप वाटर से या गुनगुने पानी से। शैम्पू यूज़ नहीं करना है, वही सब प्रोसेस है जैसे इंडिगो मेहंदी में हम यूज़ करते हैं। हमें फर्स्ट टाइम शैम्पू बिल्कुल यूज़ नहीं करना है, नेक्स्ट डे आप यूज़ कर सकते हैं। तो इससे क्या होता है, आपके बाल काले भी हो सकते हैं। अगर आपको Kale baal नहीं चाहिए, जैसे मुझे नहीं चाहिए, तो इंडिगो इसमें मैंने डाला था, मेरे जो वाइट हेयर थे अच्छे से टचअप हो जाएंगे और बालों के बालों पे जो कलर होता है पूरा ब्लैक नहीं आएगा, एक अलग ही शेड मेरे बालों पे आ चुका है। यह क्लिप मैं ऐड कर दूंगी, धूप में मैं आपको मेरे बाल दिखाऊंगी तो आपको समझ में आ जाएगा कि मेरे बालों पे कलर किस तरीके से आया है। ये hairdye आज ही मैंने यूज़ की थी और बहुत ही अच्छे से मेरे बालों पे इसका कलर आ चुका है। आप यहाँ देख सकते हैं एक थोड़ा सा ब्राउन शेड भी आया है और ब्लैक भी आया है। जो मुझे परफेक्ट कलर चाहिए था वो मेरे बालों पे आ चुका है। हेयर पैक आपके बालों के लिए अच्छा है, हेयर ग्रोथ के लिए तो बहुत ही अच्छा है और साथ ही में बालों को Condition भी हो जाता है, वो भी नेचुरली विदाउट केमिकल के। हेयर पैक को यूज़ करके जो कलर मुझे चाहिए था वो परफेक्ट कलर मैंने पा लिया है। और अगर आपको ब्लैक करना है तो आप इंडिगो थोड़ा ज़्यादा डालिए और आपके बाल बहुत ही अच्छे से ब्लैक हो जाएंगे। ब्राउन चाहिए तो ब्राउन भी हो जाएंगे और जो बीच का शेड होता है, या ज़्यादा ब्लैक नहीं या ज़्यादा ब्राउन नहीं, जो बीच का शेड होता है वो भी आ जाएगा। आप भी इस हेयर पैक को इस समर में ज़रूर ट्राई करिए। बालों को काला बनाइए या ब्राउन भी बनाइए। बालों को कलर करने के लिए ये hairdye बहुत ही बेस्ट है, बेझिझक आप इसे समर में लगा सकते हैं। इसे लगाने के बाद आपके बाल धूप में बहुत ही शाइनिंग करते हैं और आपके बाल हेल्दी भी दिखते हैं और साथ ही में कलर भी हो जाता है। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर देना। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।